So hello friends, मेरा नाम है मुंकेस और स्वागत था आपका मारी YouTube चैनल के किनिकल को ना में दोस्तो Realme ने अपना smartphone Realme 12 Pro 5G को launch कर दिया इडेर मार्केट में तो क्या है इसके specs आपको पता ही होगा पर आपको ये पता नहीं होगा कि ये phone लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए ये जिस price point पे launch हुआ है इस price point पे आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए क्या है इसके फ्रोज और क्या है इसके cause ये सारी चाहिए आपको बताने वाला हो इस वीडियो में इसके specs तो आपको बताऊँगा ही पर पूरे detail के साथ आपको बताऊँगा इसा नहीं कि बस क्या है camera क्या है नहीं है ये सारी चाहिए बताऊँगा पूरे detail के साथ आपको इसके specs भी आपको बताऊँगा आप खुद judge कर पाऊँगे कि ये phone आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए So guys चलिए video start करते है So guys बात करते हैं इसके build and design से इसमें आपको frame जो मिल जाता है वो आपको प्रलास्टीक का frame देखने को मिल जाता है इसका जो back जो design आपको देखने मिलता है वो बेगें लेदर का design देखने को मिल जाता है और साफ में आपको triple camera setup देखने को मिल जाता है इसमें जो कुछ round सा मतलब watch जादा design दिया गया है जो real बालों ने बहुत जादा प्रमोन भी किया इस चीज़ को कि कुछ watch डिजाइन premium करके कुछ दिया गया है तो ये सब company की जो marketing होती है और कुछ नहीं होती है और design कुछ ऐसा इसका निकल के आता है और बात तरू अब इसके display की तो इसमें आपको मिल जाता है 6.7 inch का एक OLED पैनल का display देखने को मिल जाता है जिसमें आपको 120 hertz का refresh rate भी देखने को मिल जाता है ये display 10 bit है और display कर रहे है थोरा सा premium देखने में ये display लगता है और 7 में ये punch hole display भी है जो हर phone में आपको देखने को मिल जाता है punch hole display और guys इसकी जो peak brightness है वो 500 nits की है यारी कि आप 12 में इस phone को use करेगो तो enough brightness आपको देखने को मिल जाएगी तो guys जब बात करते हैं इसके camera की तो इसमें आपको 50 मेगा पिक्सल का Sony IMX 882 का sensor देखने को मिल जाता है और 7 में आपको 32 मेगा पिक्सल का तेली photo lens भी देखने को मिल जाता है और 8 मेगा पिक्सल का ultra white camera देखने को मिल जाता है and secondary camera की बात करें यानि front camera की बात करें तो इसमें आपको 16 Megapixel का camera देखने को मिल जाता है front so guys जब बात करते हैं इसके processor की तो इसमें आपको मिल जाता है snapdragon 6th generation 1 का processor जो एक नया processor है इस phone के साथ पहली बार इडिया में launch हुआ है snapdragon 6th gen 1 जो processor है वो आपको 4 nanometer architecture पर बेस्ट है and इसके antutu score के बारें बात करें तो 5-6 लाख का antutu score इसका निकल के सामने आता है अब guys बात करें इसके RAM and roll type की तो इसमें आपको LPDDR4X RAM देखने को मिलता है and storage की बात करें तो इसमें आपको UFS 3.1 storage देखने को मिलता है so guys अब बात करें इसके connectivity की तो इसमें आपको Dute 5-2 screen का support देखने को मिलता है and guys इसमें SD card का support नहीं दिया क्या है यानि कि आप इसमें memory card अलग से नहीं लगा सकते हो and Wi-Fi की बात करें तो इसमें आपको Wi-Fi 6 दिया क्या है Bluetooth की बात करें तो इसमें आपको Bluetooth का version 5 दिया क्या है and guys sensors की बात करें तो इसमें आपको सारे sensors देखने को मिल जाता है including आपको in display fingerprint sensor भी देखने को मिल जाता and face unlock का feature भी आपको देखने को मिल जाता माइक की बात करें तो इसमें आपको दो माइक देखने को मिल जाता है, एक माइक सेकेंडरी माइक, एक माइक कैसिलेशन माइक आपको देखने को मिल जाता है, तो गाइज बैटरी की बात करें तो इसमें आपको 5000 एमेच का बैटरी देखने को मिल जाता है, साथ में आपको 67 व कुछ चोटी हैं कुछ बड़ी कॉस है, so guys first कॉस की बात करें, तो इसमें आपको 3.5 mm का headphone jack नहीं देने हूं मिलता, इस phone में ही नहीं बहुत साई कंपनियां, अब नहीं देती 3.5 headphone jack, पर देना चाहिए, अगर second कॉस की बात करो, तो इसमें कम से कम at least LPDDR 5X RAM देना चाहिए था, या LPDDR 5B RAM दे देना चाहिए था, इसमें आपको LPDDR 4X RAM दिया गया है, यह मेरे लिए एक second कॉन है, so guys third कॉन की बात करें, तो इसमें जो प्रोसेसर दिया गया Snapdragon 6 Gen 1, यह अपने price के हिसाब से justify नहीं करता, जो प्राइस इसका रखा गया है, कुछ और कोई और प्रोसेसर दिया जा सकता था, इस price point, guys अब फोर्थ कॉन की बात करते हैं, तो इसमें आपको front camera में 1080p 30Aps video recording दी गई है, इसमें आपको at least 60Aps video recording दिया जाना चाहिए था, क्योंकि बहुत सारे लोग अब vlogging करते हैं, तो उनको 30Aps enough नहीं रहेगा, अब बात करते हैं, इसके final cost की, यानि fifth cost की, इसका price जो है, मुझे over price लगा, कम से कम इसका price 22-23,000 रुपे के बीच में राना चाहिए था, इसके base रहनी है, तो यह अभी जो इसका price रखा गया है, बेस बेरियंट का, 26 यह मेरे हिसाब से थुरा over price है, यह जिस specs के साथ आया है, जिस processor के साथ आया है, इसका camera setup है, अगर यह 22-23,000 रुपे के under, अगर launch होता, या 22-23,000 रुपे 24,000 में भी launch हो जाता ना, तो यह एक killer smartphone रहता अपने price point पर, तो यह मुझे कौस लगा, अब यह phone को आप लेना चाहिए, या नहीं लेना चाहिए, यह मैं आपको बता दू, अगर आपका priority है, camera, तो आप इस phone के साथ जा सकते हो, क्योंकि इसका camera setup जो है, वो अच्छा दिया गया है, अगर अगर आपको gaming करना है, अगर पबजी बगर है, यह game बगर खिलना है, तो आप दोसरे phone के साथ जा सकते, तो आप comment section में बताना है, दोस्तों कि इसका specs और इसका price आपको कैसा लगा, यह phone आपको कैसा लगा, बता देना नीचे comment section में, तो आज के लिए इतना ही मिलता हूँ कि इस लिए वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद बंदे मातर